Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएँगे दशहरा के लिए instant jalebi. Instant jalebi बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ 10-15 मिनट में ही ये बन जाती है, इसीलिए इसे instant jalebi कहा जाता है। Instant jalebi खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करके ये जलेबी बनाएँगे तो ये बिल्कुल ही परफेक्ट बनेगी और लंबे समय तक क्रिस्पी भी रहेगी, क्योंकि अगर सही तरह से हम जलेबी नहीं बनाते हैं तो वो कई बार सॉफ्ट हो जाती है, तो बिल्कुल भी खाने में अच्छी नहीं लगती। और नॉर्मली जलेबी बनाते वक्त हमें बैटर को 10 से 12 घंटे के लिए फर्मेंटेशन के लिए रखना पड़ता है, लेकिन इस जलेबी में ऐसी कोई भी झंझट नहीं है। वो फर्मेंट करने वाली जलेबी भी मैंने पहले ही चैनल पे अपलोड की हुई है, उसकी मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलिए instant jalebi बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हम एक कप जितना मैदा ऐड कर लेंगे। अब हम इसमें तीन बड़े चम्मच जितना दही डालेंगे। मेरा दही यहाँ पे थोड़ा खट्टा है, हमें थोड़ा खट्टा दही ही लेना है। अब हम इसमें आधा चम्मच Baking soda डालेंगे। कुछ लोगों को Baking soda और बेकिंग पाउडर के बीच का फ़र्क पता नहीं होता, तो ये देखिए टाटा आई शक्ति का जो कुकिंग सोडा आता है वही Baking soda है और ये बेकिंग पाउडर है। अभी मैं बेकिंग पाउडर यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैंने ऐसे ही बताया है। अब इसमें आधा चम्मच Vinegar डालेंगे, एक चुटकी जितना येलो food color डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के विस्कर से मिक्स करते जाएँगे। ध्यान रहे मैदे को हमें एक बार छान के ही यूज़ करना है और बैटर हमें थोड़ा गाढ़ा लेकिन पोरिंग कंसिस्टेंसी का रखना है। बैटर अगर पतला होगा तो जलेबी का गोल शेप नहीं आएगा, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं, उस तरह का हम बैटर रेडी करेंगे। टोटल आधा कप पानी यूज़ हो चुका है, लेकिन बैटर अभी भी थोड़ा गाढ़ा है तो थोड़ा और पानी ऐड करके मैं इसका पोरिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बना लूँगी। आधे कप से ऊपर एक बड़ा चम्मच पानी यूज़ हुआ है, लेकिन पानी का जो मेज़रमेंट है वो इधर उधर हो सकता है, क्योंकि जो आपने दही ऐड किया हो वो पतला हो या गाढ़ा हो उस पर पानी डिपेंड करता है। तो ये देखिए बैटर इस तरह एक ही धार में गिरना चाहिए, बैटर टूट टूट के नहीं गिरना चाहिए। मैं चम्मच से भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए एक ही धार में गिर रहा है बैटर और इसमें कोई लम्स भी नहीं रहने चाहिए। तो अब इस बैटर को मैं एक केचप की बोतल में भर लूँगी। इस तरह की केचप की बोतल मार्केट में इजीली आपको मिल जाएगी। अब हम जलेबी बनाने के लिए चाशनी बना लेंगे। तो इस पैन में मैंने एक कप जितनी चीनी और एक कप जितना पानी ऐड कर दूँगी। अब इस चीनी को हम पहले अच्छे से मेल्ट होने देंगे मीडियम फ्लेम पे।
आप देख सकते हैं तीन मिनट में ही हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और चीनी अच्छे से घुल जाए, उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच जितना नींबू का रस ऐड कर देंगे। नींबू का रस डालने से हमारी जो चाशनी है वो जमेगी नहीं, चीनी क्रिस्टलाइज नहीं होगी। तो अभी फिर से हम इसे चार मिनट तक पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे। चाशनी में हमें कोई तार नहीं बनाना है, लेकिन चाशनी थोड़ी चिकनी और गाढ़ी होनी चाहिए। चार मिनट बाद आप देख सकते हैं चाशनी एक तार बनने के नज़दीक आ चुकी है। एक तार बन नहीं रहा है, लेकिन एक तार के नज़दीक आ चुकी है। तो इसी स्टेज पे हम गैस बंद कर देंगे। तो जलेबी बनाने के लिए मैंने एक फ्लैट पैन में तेल गरम करने रख दिया है। जब तेल हल्का सा गर्म हो तभी हम उसमें जलेबी बनाना शुरू करेंगे। अगर तेल ज़्यादा गर्म होगा तो जलेबी तुरंत अपना शेप छोड़ के टेढ़ी मेढ़ी होकर ऊपर आ जाएगी। इसका गोल शेप नहीं आएगा तो तेल थोड़ा ही गर्म होना चाहिए। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी गोल जलेबी बन रही है। बैटर की कंसिस्टेंसी अगर परफेक्ट होगी तो जलेबी गोल ही बनेगी। और इस तरह का फ्लैट पैन ही यूज़ करना है जलेबी बनाने के लिए, उस बात का खास ध्यान रखें। कोई डीप कढ़ाई हम यूज़ नहीं करेंगे। तो अभी मैंने टोटल छः जलेबी इस पैन में बनाई है। अब इन सारी जलेबियों को हम थोड़ी देर के लिए क्रिस्पी होने देंगे। जब ये एक साइड से क्रिस्पी हो जाएगी तब हम इसे चिमटे से पकड़कर दूसरी तरफ़ टर्न कर लेंगे। अभी ये हुई नहीं है। जलेबी एक साइड से क्रिस्पी हो चुकी है तो अब हम इसे टर्न कर लेते हैं और दूसरी तरफ़ से भी हमें इसे क्रिस्पी होने देना है। जलेबी दोनों तरफ़ से क्रिस्पी हो जाने के बाद ही हम इसे चाशनी में ऐड करेंगे। तो जलेबी को एक बार और हम पलटा देंगे और फिर से क्रिस्पी होने देते हैं। ध्यान रहे कि गैस की फ्लेम स्लो ही हो। जलेबियाँ जब दोनों तरफ़ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए तो इस पैन को हटाकर हम यहाँ पे चाशनी वाला पैन रख देंगे और जो भी जलेबियाँ मैंने बनाई है उसे चिमटे से पकड़कर हम चाशनी में डाल देंगे। और दो तीन मिनट तक हमें चाशनी में ही जलेबी को सौक रहने देना है। मैं यहाँ पे कोई भी वीडियो कट नहीं करना चाहती हूँ, जो कुछ भी है आपके सामने ही है। तो मैं थोड़ा जूम भी कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। चाशनी में डालने के बाद हम एक फॉर्क से सारी जलेबियों को पलटा देंगे और फिर इसे चाशनी में ही हमें डुबा के रहने देना है ताकि ये अच्छे से चाशनी एब्जॉर्ब कर ले।
मैंने सारी जलेबियों को दो तीन मिनट तक चाशनी में रहने दिया था तो अब हम इसे एक बाहर एक प्लेट में निकाल लेंगे। चाशनी में जब भी हम जलेबी डालें तो चाशनी ठंडी नहीं होनी चाहिए, वाम चाशनी में ही हमें जलेबी डालनी है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से चाशनी एब्जॉर्ब की है। इसी तरह से मैं थोड़ी और जलेबी भी बना लूँगी। जलेबी बनाते वक्त एक ही बात का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम स्लो होनी चाहिए और तेल भी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। तो सेम इसी तरह से दोनों तरफ से जलेबी जब क्रिस्पी हो जाए तो मैं इसे भी चाशनी में डाल के रेडी कर लूँगी। फ्रेंड्स, सारी जलेबियाँ मैंने रेडी कर ली है और मैं इसे पिस्ता की कतरन से गार्निश कर रही हूँ ताकि लुक में भी अच्छी लगे। आप प्लीज़ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत क्रिस्पी बनती है और अच्छे से चाशनी भी अब्जॉर्ब करती है। हमारी instant jalebi बनके तैयार है। आप इस जलेबी को वार त्यौहार पे बना के खा सकते हैं या ऐसे भी जब भी मन करे अचानक जलेबी खाने का तो आप तुरंत इसे बना के खा सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.